हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं करता हूँ ठीक ठाक होंगे, भले चंगे होंगे। तो पढ़ाते हैं अपनी सीरीज़ को आगे की ओर। मैं Explain करने वाला हूँ इस सीरीज़ के episode 5 को। तो एपिसोड की शुरुआत होती है एक फैमिली टुगेदर से, जिसमें नयोनिका बैठी होती है, उसके दोनों बच्चियाँ बैठी हुई होती है, जो ये बहुत ही खुश होती है। उसके बच्चे डेकोरेशन कर रहे होते हैं अपने घर की, वो इसलिए क्योंकि नेक्स्ट डे उनके पापा आने वाले थे, राजीव जेल से छूटने वाला था बेल पर। इसके रिगार्डिंग उसके पास फिर एक कॉल आता है, जो कि एक इमरजेंसी कॉल आता है उसके ऑफिस से, विशाल का कॉल, जो कि उससे कहता है एक इमरजेंसी है, एक केस है, मर्डर केस है, तुम्हें जल्द से जल्द ऑफिस आना होगा। फिर नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है उसको, जो कि धीरज होता है, वो कुछ बियोनीज खा रहा होता है जो कि ड्रग्स की होती है, नशे की होती है, और वो नशे में होता है। वहीं पर उसके पास उसके असिस्टेंट आती है नयोनिका की, जो उससे कहती है जो तुम ये मियोनीज खा रहे हो ये नॉर्मल नहीं है, बल्कि इनमें ड्रग्स है, और इस हालत में तुम कहाँ जाओगे। फिर धीरज के पास भी एक कॉल आता है जो कि ऑफिस से होता है, क्योंकि मर्डर केस है, तो जो विशाल होता है वो सबको इकट्ठा कर रहा होता है। तो वो कहता है सर मैं अभी आ रहा हूँ, लेकिन वो हालत में नहीं होता कि वो इस ड्रग्स के मियोनीज खाने के बाद वहाँ पे पहुँच सके। लेकिन फिर भी वो ऑफिस का कॉल आने के बाद निकल पड़ता है वहाँ से किसके ऑफिस की तरफ। वहाँ जाने के बाद उनको पता चलता है कि ये केस एक मर्डर केस है, एक हाई क्लास केस है। अब जो नयोनिका की असिस्टेंट होती है वो केस सीन पर पहुँचती है, वहाँ पे इंस्पेक्टर होते हैं। जब वो पता लगाती है तो उसको पता लगता है जो उसकी क्लाइंट होती है, उसकी क्लाइंट की मेड जो होती है, जो भी काम करती है नौकरानी, उसका मर्डर हुआ है। और उनके सस्पेक्ट के लिए उनके पास एक नाम होता है जो कि उसके हस्बैंड का नाम होता है आनंद का, जिसके घर में मेड थी। अब आनंद के सस्पेक्ट होता है तो वो उसके ऊपर डाउट करते हैं सबके सब इंस्पेक्टर, और इंस्पेक्टर के साथ साथ जो भी लॉयर होते हैं वो सारे। अब आनंद का पता लगाते हैं और आनंद को बुलाते हैं ऑफिस में, जहाँ पे आनंद से पूछताछ करते हैं। तो आनंद बताता है कि मेरी ऐसे कुछ खास जानकारी नहीं है उससे, वो सिर्फ एक नॉर्मली मेड है और तुम मुझ पर शक कर रहे हो, ऐसा तुम कैसे कर सकते हो। अब आनंद जो होता है वो क्लाइंट होता है विशाल का। तो विशाल का काम होता है भैया कि वो उसको डिफेंड करे, चाहे उसने मर्डर किया हो या नहीं किया हो, और वो अपना काम कर रहा होता है। फिर वो उसको पुलिस के पास लेके जाता है। पुलिस के पास इसलिए लेके जाता है ताकि पुलिस को ऐसा ना लगे कि ये इसको बचा रहे हैं, ताकि पुलिस को लगे कि ये कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। इसके बाद विशाल नयोनिका को कहता है कि अगर ये सस्पेक्ट के तौर पर पुलिस ने इसको पकड़ लिया आनंद को, तो ये केस शुरू होने से पहले एक साल जेल के अंदर गुजार देगा, जो हम ऐसा होने नहीं दे सकते क्योंकि हमारा क्लाइंट है, हम इसको डिफेंड करना होगा। फिर नेक्स्ट सीन में जब नयोनिका विशाल के साथ आनंद को पुलिस, पुलिस के पास लेकर जा रही होती है, तो वो दोनों आनंद को समझाते हैं कि तुमसे जितना पूछा जाए तुम उतना जवाब देना, बात को ज़्यादा फैलाना मत, नहीं तो उनको तुम पे और ज़्यादा शक होगा और तुमको इंस्पेक्टर गिरफ्तार करने का चांस और ज़्यादा बढ़ जाएगा, इसलिए पॉइंट टू पॉइंट जवाब देना और वहाँ पे बात खत्म हो जाएगी। अब पुलिस के पास जाने के बाद पूछताछ होती है और फिर वहाँ से बाहर आ जाता है। वहीं दूसरी तरफ धीरज नयोनिका से कहता है कि तुम्हारे पास इतना अच्छा मौका था, तुम मौके पे छक्का मार सकती थी विशाल को सर को ये बता के कि मैं नशे में हूँ और वो तुमको अपनी जगह दे देते और मैं यहाँ से हट जाता और मेरे बदले तुम जॉब ले सकती थी। जहाँ पे नयोनिका कहती है कि मैं ऐसे छक्का नहीं मारती, टाइम पे मारती हूँ और ऐसा कोई फ़ायदा नहीं होता, मैं तुमको नीचा दिखा देती। तो इसके बाद नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि जो नयोनिका की बच्ची होती है उनके घर के बाहर एक और पेन ड्राइव आती है और पेन ड्राइव लेकर रख लेती है और अब की बार वो स्कूल जाते वक्त एक कैमरा फिट कर देती है अपने घर के बाहर, ताकि उनको पता लग सके कि पेन ड्राइव कौन वहाँ पे रख के जा रहा होता है। अब शना जो कि नयोनिका की असिस्टेंट होती है वो जाती है पूजा के बॉयफ्रेंड के पास, पूजा जिसका मर्डर हुआ है, जो कि नौकरानी थी आनंद के घर की।
वो उसके पास जाती है तो उसको पता लगता है, वो उसको बताता है, अब वो उसका बॉयफ्रेंड उसको बताता है कि ये सब उस आनंद का किया धरा है, उसकी वजह से आज उसकी मर्डर हुई है। एक्चुअली हुआ क्या था कि वो अपने जो भी म्यूज़िक का काम कर रहा था उसके लिए उसने एक रोल ऑफर किया था, सिंगर का रोल, किसको, पूजा को, और वो पूजा के बहुत ज़्यादा नज़दीक आ रहा था। इसी वजह से पूजा ने मुझको बताया कि मैं बहुत अनकंफर्टेबल फील कर रही हूँ, लेकिन उसकी मजबूरी थी, इसलिए वो कोई जॉब चाहती थी, काम चाहती थी, जिसके रिगार्डिंग उसको उसके पास रहना पड़ा और उसने उसकी इसी हालत का फ़ायदा उठाया और उसी वजह से आज वो इस मुकाम तक है और वो मर चुकी है। अब ये बात पता लगाने के बाद वो वहाँ से चली जाती है और जहाँ पे वहाँ पे जाकर देखती है तो पुलिस आ चुकी होती है जो कि आनंद को गिरफ्तार कर रही होती है, क्योंकि उनका आरोप होता है कि उसी ने ही पूजा की हत्या की है। जहाँ पे उसका असिस्टेंट सना पहुँचती है नोनिका की और वो पुलिस इंस्पेक्टर को कहती है कि तुम गलत आदमी को गिरफ्तार कर रहे हो, इसको गिरफ्तार नहीं करना चाहिए। फिर उसको पूरी स्टोरी बताती है, जहाँ पे इंस्पेक्टर को पता लगता है कि अगर तुम सही हो तो तुम्हारे हिसाब से पूजा का बॉयफ्रेंड उसका कातिल है। फिर उनको पता लगता है कि पूजा जो थी वो प्रेग्नेंट भी थी, क्योंकि उन्होंने उसका मेडिकल टेस्ट कराया था, पोस्टमार्टम कराया था, तो उनको पता लग गया था। और ये बात पता लगने के बाद जब वो जाती है, जब दोबारा से सना उसके बॉयफ्रेंड के पास जाती है तो वो देखती है कि उसके हाथ में अंगूठी है। अंगूठी से उसको याद आता है कि जो मर्डर हुआ था, मर्डर की जो बॉडी पर जो भी सस्पेक्ट था उसकी बॉडी पर बहुत ज़्यादा गुट्ठे के निशान थे, ये लाइन को उसको बहुत ज़्यादा मारा गया था। और गुट्ठी देख के उसको शक हो जाता है कि हो सकता है उसका कातिल ये हो। और उसको पता लगता है उसकी प्रेगनेंसी के बारे में, वो उससे पूछती है तो वो बताता है कि आनंद का ही काम है ये, उसकी वजह से वो इस हालत में हुई है। जब उसको पता चला कि ये प्रेगनेंट है, उसके बच्चे की माँ बनने वाली है, तो उसने उसको मार दिया होगा। यहाँ पे सना को शक हो जाता है कि हो सकता है वो बच्चा इसका हो और ये नहीं चाहता हो और ये उसकी परवरिश नहीं कर सकता हो और ये चाहता हो कि आनंद इसकी परवरिश करे। इसके रिगार्डिंग वो ये आनंद इसके खिलाफ गया हो तो इसने उसको मार दिया हो। अब ये कुछ भी हो सकता है जो उन्होंने कर लिया था। और फाइनली वो जाके सारी बातें इंस्पेक्टर को बता देती है। तब इंस्पेक्टर को भी शक हो जाता है कि हो सकता है उसके बॉयफ्रेंड के कारण ही उसकी हत्या हुई हो। और वहाँ पे दूसरी तरफ केस चल रहा होता है राजीव का कोर्ट में, जहाँ पे उसको बेल मिल दी जाती है और एक शर्त पे दी जाती है कि वो देश छोड़ के कहीं भी बाहर नहीं जा सकता, क्योंकि अभी भी वो सस्पेक्ट के तौर पर उनकी निगाहों में है। लेकिन बेल के तौर पर वो बाहर आ जाता है और अपनी फैमिली से मिलता है, बच्चों से मिलता है, लेकिन फिर भी थोड़े थोड़े ताने सुनाता रहता है नयोनिका को। और एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जो कि जिया होती है, जो कि स्टार्टिंग से जिसके ऊपर केस चल रहा होता है, जिसके रिगार्डिंग उसका पति राजीव जेल में गया था, वो भाई अभी भी खुलेआम घूम रही थी। और उसने जब न्यूज़ पे सुना था अपने बारे में कि लोग उसके बारे में क्या क्या बोल रहे हैं कि उसकी वजह से उस टोनी मोहित ने जो कि क्रिकेटर था आत्महत्या कर ली थी, तो लोग उसके बारे में भला बुला कह रहे थे और वो उस चीज़ से डिप्रेस्ड होकर उसने फांसी खाने की कोशिश की, बहुत सारे पिल्स एक साथ ले ली जिससे कि वो बेहोश हो गई और मरने के दम पे थे, लेकिन उसको हॉस्पिटल ले जाया गया तो वो कोमा में है, अब तक उसको होश नहीं आया। सो फाइनली हमारा भी यहाँ पे episode5 की एंडिंग खत्म होती है। मिलता हूँ आपको एपिसोड 6 के साथ, तब तक के लिए जय श्री राम। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अगर वीडियो अच्छी लगी हो, आगे आगे explanation आने वाली है। मिलता हूँ अगली वीडियो में।